बिहार में चुनाव से पहले ही बीजेपी और LJP में जबानी जंग तेज हो गई है। नीतीश पर चिराग पासवान के निशाना साधने के बाद बीजेपी ने LJP को बिहार में वोटकटवा पार्टी कहकर मामले को गरमा दिया। चिराग पासवान की तुरंत प्रतिक्रिया सामने आई। उन्होंने कहा कि नीतीश के दबाव में बीजेपी ने बयान दिया है जिसकी कोई जरूरत नहीं थी।
जुल्म करो मत, जुल्म सहो मत, जीना है तो मरना सीखो, कदम कदम पर लड़ना सीखो।
बिहार के बीच चुनाव में पिता को खो देने वाले चिराग पासवान उनके अंदाज और तेवर की कसौटी पर अपनी राजनीति को आजमा रहे हैं। उस राजनीति में वो लड़ रहे हैं, लेकिन महागठबंधन से नहीं, बल्कि जिस एनडीए में हैं उसके ही बिहार के सबसे बड़े पार्टनर nitish kumar से।
अहंकार बोल लीजिए या स्वाभिमान बोल लीजिए या पता नहीं क्या, पर वो टस से मस नहीं हुआ। दो हज़ार दस से लेकर आज तक सिर्फ इनकी कुर्सी कैसे बची रहे, उसके अलावा इन्होंने प्रयास क्या किया। मैं दस नवंबर के बाद में भाजपा लोजपा की सरकार की मैं बात कर रहा हूँ। नहीं, नीतीश ही नहीं बनेंगे इस पर मुख्यमंत्री, बनेंगे ही नहीं।
बनेंगे ही नहीं।
भाजपा का मुख्यमंत्री बने, ये मेरा सपना है और ये मेरा संकल्प है।
चिराग पासवान बिहार में सिर्फ उन्हीं सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं जिन सीटों पर नीतीश की पार्टी jdu लड़ रही है। जब सुगबुगाहट तेज हुई कि क्या बीजेपी के शह पर चिराग नीतीश पर वार कर रहे हैं, तो बीजेपी के नेता फ्रंट पर आए।
चिराग की पार्टी एक वोट कटवाने वाली पार्टी रह जाएगी और हम तीन चौथाई बहुमत से चुनाव जीतेंगे। इसलिए इस तरह के भ्रम फैलाने की कोशिश सफल नहीं होगी और इन प्रयासों की हम निंदा भी करते हैं। बीजेपी, jdu, हिंदुस्तान आवाम मोर्चा और विकासशील इंसान पार्टी, ये गठबंधन जीतेगा। दूर दूर से हमारा कोई रिश्ता नहीं और जिस तरह का भ्रम की ये राजनीति है यह हमें पसंद नहीं।
लोजपा आज भी हमारे खिलाफ लड़ी हुई है झारखंड से। बिहार झारखंड एक है, झारखंड में भी वो हमारे खिलाफ लड़े हुए हैं। तो ये कोई प्रश्न नहीं है। एनडीए के चार घटक दल यहाँ हैं और जो भी व्यक्ति nitish kumar जी को मुख्यमंत्री मान रहा है वही हमारे साथ है।
पासवान को कभी लालू यादव ने मौसम विशेषज्ञ कहा था। उनकी विरासत संभालने वाले चिराग पासवान का गणित ये हो सकता है कि अगर एनडीए कमजोर होगी, jdu की सीटें कम हुई, तो उनकी पार्टी की अहमियत बढ़ेगी। बीजेपी ने भले ही तीखा हमला बोला, लेकिन चिराग अब भी बीजेपी पर संयम बरते हुए हैं।
प्रधानमंत्री जी की तस्वीर का इस्तेमाल करने की जरूरत ही नहीं है। मैं उनका हनुमान हूँ, मेरे दिल में उनकी तस्वीर बसती है। किसी दिन होगा तो छाती चीर के भी दिखा दूंगा कि मेरे दिल में मेरे प्रधानमंत्री बसते हैं। बट हाँ, आज अभी दो दिन आपको हुए नहीं उनको श्रद्धांजलि दी हुई, और आज आप उनकी पार्टी के लिए, उनकी बनाई हुई पार्टी के लिए आप वोट कटवा जैसा शब्द का आप इस्तेमाल कर रहे हैं। पापा जहाँ पे भी होंगे सुनकर खुश तो नहीं होंगे ना इन सारी बातों को।
LJP ने विरोध का अपना दांव चल दिया है। उसके नतीजे चुनाव के नतीजों से तय होगा और उसके बाद ही बिहार में एनडीए का भविष्य भी तय होगा। रोहित सिंह, पटना, आज तक।
बीजेपी ने LJP को लेकर तेवर तीखे क्या अपनाए, nitish kumar की jdu को भी मौका मिल गया। पहले बीजेपी ने LJP को वोट कटवा कहा, फिर nitish kumar की पार्टी ने तो ये तक कह डाला कि LJP एनडीए का हिस्सा ही नहीं है। ऐसे में chirag paswan की सारी उम्मीदें अब इस बात पर टिकी हैं कि चुनाव में उनका प्रदर्शन ऐसा हो जिसके बूते वो फिर से खोई अहमियत हासिल कर सके।
काबा काबा रट्ट लगौने अल्लर बल्लर गाबै छै, काबा काबा रट्ट लगौने अल्लर बल्लर गाबै छै, मिथिला संगहि बढ़ल बिहार तू ककरा भरमाबै छै।
बिहार में चुनावी रण सज चुका है। एक से बढ़कर एक दांव आजमाए जा रहे हैं। मुकाबला बेहद दिलचस्प है और नीतीश से खार खाए बैठी LJP की सारी उम्मीदें इस बात पर टिकी हैं कि nitish kumar की पार्टी का प्रदर्शन कमजोर होगा और LJP किंग मेकर के तौर पर निकलकर सामने आएगी। लेकिन ये चुनाव बाद की बात है। फिलहाल बीजेपी भी LJP से किनारा करती नजर आ रही है। हो सकता है कि jdu का दबाव रहा हो, लेकिन बीजेपी ने ऐन चुनाव से पहले अपनी ही सहयोगी पार्टी LJP को लेकर तीखे तेवर अपनाए हैं। chirag paswan पीएम मोदी और बीजेपी की जी भरकर तारीफ कर रहे हों, लेकिन जब बीजेपी ने उनसे किनारा करने के संकेत दिए तो nitish kumar की पार्टी भी और ज्यादा हमलावर हो गई। उसने तो साफ कर दिया कि LJP एनडीए का हिस्सा ही नहीं है।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कह चुके हैं कि LJP एनडीए का हिस्सा नहीं है। बिहार में nitish kumar के नेतृत्व में जो दल शामिल हैं वही एनडीए हैं, इसलिए इस काल्पनिक प्रश्न का जवाब क्या दिया जाए।
jdu और LJP के बीच खटास काफी वक्त से आ गई थी, लेकिन अब ये चरम पर है। jdu हर सूरत में LJP को खारिज करना चाहती है।
नहीं, हम उनके वक्ताओं को कोई प्रेफरेंस नहीं देते हैं। वो राजनीति में भी नौसिखियां हैं और उनको अभी लंबा सफ़र राजनीति का तय करना।
नीतीश और चिराग के अदावत के बीच राष्ट्रीय जनता दल को चुटकी लेने का मौका मिल गया है।
nitish kumar जी यानी कह रहे हैं, हाथ खड़ा कर दिया कि हम रोजगार नहीं दे सकते, हम बिहार में पलायन नहीं रोक सकते, हम बिहार में उद्योग कारखाने नहीं लगा सकते, हम गरीबी नहीं मिटा सकते, हम भुखमरी नहीं मिटा सकते। नीतीश जी आप थक चुके हैं, आपसे बिहार संभालने वाला नहीं है।
अभी तो तलवारें खींची हैं, लेकिन चुनावी रण में असली सिकंदर वो साबित होगा जो नतीजों के बाद वाकई किंग मेकर बनकर उभरेगा। आज तक ब्यूरो।